Hello guys, welcome to Pooripadhai. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं PHP Logical Operators. अगर हम अपनी वेबसाइट में या फिर वेब ऐप में कोई भी लॉजिक लिखना चाहते हैं तो हम इन ऑपरेटर्स का यूज़ करते हैं। लाइक एन एग्जांपल, हमारे पास एक टास्क है और उस टास्क को करने के लिए हमें दो लोगों की परमिशन की ज़रूरत पड़ती है। तो हम क्या करेंगे, आ, दोनों लोगों से पूछेंगे कि आपकी परमिशन है और आपकी परमिशन, अगर दोनों की परमिशन होगी तो फिर हम उस टास्क को करेंगे। ठीक है, इसका आ, ये लॉजिक लिखने के लिए हम इन ऑपरेटर्स का यूज़ करेंगे। And operator, जैसे कि And operator ये कह रहा है कि अगर बोथ ट्रू, मतलब डॉलर एक्स डॉलर वाई दोनों ट्रू है, मतलब कि दोनों हाँ करते हैं उस काम को करने के लिए, तो वो काम हम कर देंगे। कुछ कुछ ऐसा होता है कि आ, और ये और कंडीशन है, और कंडीशन में क्या हो सकता है कि अगर दोनों में से कोई भी परमिशन दे देता है उस काम को करने के लिए तो हम काम कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम लॉजिक्स हम अपनी वेबसाइट में या फिर वेब ऐप में लिख सकते हैं। तो देख लेते हैं ये किस तरह से काम करते हैं, अपने नोटपैड पे चलते हैं। यहाँ पर हम वैल्यूज ले लेते हैं, जैसे कि person one equal to true, ठीक है, person two equal to true, ठीक है, एको, अगर दोनों पर्सन, इसको हम ब्रैकेट में लगा लेंगे, And operator लगाएंगे, पर्सन टू, ठीक है। तो And operator क्या कहता है कि हमारा अगर पर्सन वन और पर्सन टू दोनों ही एग्री हैं, परमिशन देते हैं, उस टास्क को हम मूव करा सकते हैं। तो ये दोनों कंडीशन अगर ट्रू होंगी तो हमारे पास रिटर्न क्या आएगा, ट्रू आएगा। ठीक है, तो इसके लिए हम वेरिएबल डम्प फंक्शन यूज़ कर लेते हैं। ये क्या करेगा, हमारी जो ट्रू है, ट्रू है या फिर फॉल्स है, उसको वैल्यूज को प्रिंट करेगा। ठीक है, इसको हम सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद बुलियन वैल्यू है ट्रू है। ठीक है, अब कोई भी पर्सन कहता है कि मैं परमिशन नहीं देता, ठीक है, तो परमिशन नहीं देगा तो टास्क भी नहीं होगा। बट OR operator क्या कहता है हमारा, OR operator ये कहता है कि अगर कोई भी परमिशन दे देता है, ये परमिशन देता है या फिर ये परमिशन देता है, तो उस टास्क को हम कर देंगे, तो ये ट्रू हो गया। ठीक है, और इसी तरह से हमारे ये जो नीचे वाले फंक्शंस हैं वो भी यूज़ होते हैं। और के लिए हम ये वाला भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर हमें एंड लगाना है तो एंड के लिए हम ये यूज़ करते हैं, और इसके लिए हम ये भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों ही सेम है। ठीक है, और इसके बाद एक हमारा operator होता है not operator. Not operator क्या करता है, सिंपली अपोजिट कर देता है। जैसे कि अगर कोई पर्सन कह रहा है कि हाँ मैं परमिशन दे रहा हूँ, उसको हम उल्टा प्रिंट कराना चाहते हैं, तो हम ये एक्सक्लेमेटरी मार्क का यूज़ करेंगे यहाँ पर। ठीक है, इसको कंट्रोल एस कर देंगे।
और ये फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। अगर हम इसको हटा देते हैं तो फिलहाल जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो हमारी ट्रू है, वो ट्रू वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। और लास्ट में हमारा रह गया एक्सॉर। एक्सॉर क्या करता है, एक्सॉर क्या कह रहा है, ट्रू इफ आइदर एक्स और वाई इज ट्रू, मतलब कि दोनों में से कोई भी अगर ट्रू होते हैं तो वो ट्रू हो जाएगा, बट नॉट बोथ, दोनों ट्रू नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो हम इसे एक्सॉर लगाएंगे, एक्सॉर लगाने के बाद पर्सन टू, ठीक है। अब क्या आना चाहिए, दोनों ट्रू नहीं है, ठीक है, तो हमारे पास क्या आएगा, ट्रू आएगा। अगर हम इसको ट्रू कर देते हैं और उसको फॉल्स कर देते हैं तो तब भी हमारी सेम ही वैल्यू आनी चाहिए, ट्रू वैल्यूज, ठीक है। इसके बाद अगर दोनों को ट्रू कर देते हैं, ठीक है, जो कि एंड की कंडीशन है, बट ये फॉल्स आ रहा है, ठीक है, तो ये ट्रू होना चाहिए या फिर ये ट्रू होना चाहिए, और दोनों ट्रू नहीं होने चाहिए, ये एक्सॉर की कंडीशन है, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट हमारे कंडीशंस आती हैं, उसके ऊपर हम इन सबको यूज़ करते हैं, and operator, OR operator, XOR operator, not operator, इन सबको हम यूज़ कर सकते हैं। चलिए हम एग्जाम्पल और ले लेते हैं, जैसे कि हमारे पास वैल्यूज़ हैं, वन है, फाइव है, नाइन है, टेन है और फिफ्टी वैल्यू है, टू हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड है, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि कुछ वैल्यूज़ निकालनी है जो कि आपकी नाइन से बड़ी होनी चाहिए, ठीक है, और टू हंड्रेड से कम होनी चाहिए। तो अगर हम वैसे देखें तो हमारी नाइन से जो बड़ी वैल्यूज़ होंगी वो कौन सी होंगी, टेन होगी और फिफ्टी होगी, ठीक है, और टू हंड्रेड हमारी वैल्यूज़ नहीं होगी, ठीक है। अभी आ, इसको हम कमेंट कर देते हैं, ये भी हम कमेंट कर देते हैं, ये भी हम कमेंट कर देते हैं, ये प्रिंट नहीं होगा। अभी हम क्या करेंगे, इसका एक लॉजिक बनाएंगे। लॉजिक कैसे बनाएंगे, आम, हम लिखेंगे एक वैल्यू को हमें चेक करना है, जैसे कि डॉलर एक्स इक्वल टू, अभी हम कोई भी वैल्यू ले लेते हैं, जैसे ले लेंगे हम टेन वैल्यू ले लेते हैं, ठीक है। तो जो डॉलर टेन है, ठीक है, वो लेस देन क्या होना चाहिए, वो ग्रेटर देन नाइन होना चाहिए, ठीक है। ये तो ग्रेटर देन नाइन हो गया, ठीक है। और क्या होना चाहिए, and dollar x is less than two hundred, ठीक है।
अब इसकी वैल्यू हमने टेन करी है तो टेन इसके मिडल में आएगा, तो इसको प्रिंट क्या कराना चाहिए, हाँ एक सेकंड वेरिएबल डम करा लेते हैं ताकि वैल्यू हमारी प्रिंट हो जाए, ट्रू है या फिर फॉल्स है, ठीक है। ये आ रहा है हमारा ट्रू, ठीक है। अब इसमें सिंपली क्या करना है, इसमें वैल्यूज डालनी है, जैसे थ्री डाल दिए, थ्री डाल दिए, फॉल्स आ गया, ठीक है। हम सिंपली इसमें वैल्यू डाल के चेक कर सकते हैं कि ये वैल्यू जो है वो नाइन से बड़ी और टू हंड्रेड से छोटी है कि नहीं है, ठीक है। और हमने इसमें डाल दिया फिफ्टी डाल दिया, ठीक है, फिफ्टी डालेंगे तो ट्रू आ जाएगा, और वन डालेंगे तो हमारा फॉल्स आ जाएगा, या फिर हम फाइव हंड्रेड डाल रहे हैं तो ये फॉल्स ही रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लॉजिक भी क्रिएट कर सकते हैं PHP Logical Operator की मदद से। I hope आपको PHP Logical Operator समझ में आए होंगे। So thank you guys, meet me on the next video, तब तक के लिए good bye.
Your feedback is valuable for all. So please comment, like and share with your friends. Thank you.